अगर आप अपने फाइनेंस को लेकर स्ट्रगल कर रहे हैं तो हो सकता है कि आपके हालात आपके कंट्रोल में नहीं हैं। बहुत से लोग उधारी में जी रहे हैं। वो लोग अपना रेंट पे कर पाने में असफल हैं और एक इनसिक्योर जॉब का पार्ट हैं। हालाँकि वो लोग लगभग तीस साल के हो चुके हैं, लेकिन अभी भी किराए के घर में रह रहे हैं और अपना खुद का घर लेने का सपना देखते हैं। 2008 की इकोनॉमिक क्राइसिस के बाद इस जनरेशन के लिए चीज़ें और ज़्यादा मुश्किल हो गई हैं। कई लोगों के लिए फाइनेंशियल सिक्योरिटी को ख़त्म करना एक सपना बनकर रह गया है। अगर आप भी उन्हीं लोगों में से एक हैं तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप इस बुक को पढ़ के जान पाएँगे कि किस तरह लेखिका ने भी खुद इन प्रॉब्लम्स को फेस किया है और किस प्रकार उन्होंने खुद को इस सबसे बाहर निकाला है। इस समरी को पढ़कर आपको समझ आएगा कि किस तरह से आप भी अपने पैसों की प्रॉब्लम के साथ डील कर सकते हैं। इसके अलावा आप जानेंगे कि किस तरह इंस्टाग्राम हमारी फाइनेंशियल प्रॉब्लम को बढ़ा सकता है। क्यों किराए के घर में भी आपको अपने घर जैसा अनुभव करना चाहिए और इकोनॉमिकल लाइफ के साथ किस तरह से आप अपने दोस्तों और परिवार के और करीब जा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। कुछ लोग होते हैं जो हिचकिचाहट की वजह से एटीएम पर अपना बैंक बैलेंस भी नहीं चेक कर पाते हैं। ज़्यादातर ऐसे लोग वो होते हैं जिनके पास पैसे तो होते हैं, लेकिन वो खर्च भी बहुत जल्दी हो जाते हैं, जिसकी वजह से बैंक बैलेंस ज़ीरो रह जाता है। ऐसे लोगों को बार बार बैंक से वार्निंग वाले लेटर्स आते हैं और ऐसे सिर्फ़ चुनिंदा लोग नहीं हैं, बहुत से लोग हैं जिनके हालात ऐसे हैं। तो अगर आपका फाइनेंस भी एक मेस बन चुका है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि फाइनेंशियल नॉलेज ना होने की वजह से लोगों को पैसे के मामले में काफ़ी डिसएडवांटेज होता है। फाइनेंशियल नॉलेज ना होने के पीछे फाइनेंशियल एजुकेशन ना मिल पाना एक बहुत बड़ी वजह है। बात करें यूनाइटेड किंगडम की तो वहाँ पर स्कूल में फाइनेंशियल एजुकेशन का कोई रोल ही नहीं है। तो जब कोई स्टूडेंट पढ़ाई या फिर जॉब के लिए घर से बाहर निकलता है तो उसको सेविंग्स और फाइनेंस से जुड़ी हुई चीज़ों की बिल्कुल नॉलेज नहीं होती। बात करें लेखिका की तो उनके स्कूल में भी फाइनेंस के बारे में सिर्फ़ एक बार बात हुई थी, वो भी किसी और सब्जेक्ट को लेकर। स्टूडेंट्स को फाइनेंशियल एजुकेशन देना पेरेंट्स के ऊपर छोड़ दिया जाता है और इसको एक लॉटरी की तरह देखा जा सकता है, क्योंकि सारे स्टूडेंट्स एक अमीर घर में पैदा नहीं होते हैं तो इस वजह से उनके पेरेंट्स उनको सही फाइनेंशियल एजुकेशन नहीं दे सकते हैं कि किस प्रकार से पैसों का सही यूज़ होता है। कई बार तो लोग अच्छी फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से भी परेशानी में आ जाते हैं। यूनाइटेड किंगडम में तो सिचुएशन काफ़ी खराब है। वहाँ की गवर्नमेंट ने उन प्रोटेक्शन को हटा दिया जो कि जॉब सिक्योरिटी और सैलरी बढ़ाने की गारंटी देते थे। फाइनेंशियल इनसिक्योरिटी किसी इंडिविजुअल के फेल होने से बड़ी प्रॉब्लम है। 2019 में यूनाइटेड किंगडम में एक परिवार की इनकम मात्र 15,400 पाउंड रह गई थी।
हालाँकि वहाँ पर लोग हॉलिडे, क्लॉथ और शौकिया चीज़ों पर ज़्यादा खर्च करते हैं, लेकिन फिर भी फाइनेंशियल इनसिक्योरिटी वहाँ पर एक बड़ी प्रॉब्लम है। इसको ठीक करने के लिए बहुत सारे स्टेप्स लिए जा सकते हैं, लेकिन ये समझना भी गलत है कि आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन आपकी गलतियों का नतीजा है। जब बात आती है पैसे की प्रॉब्लम की तो शर्म भी उसके साथ साथ चलती है। हम सभी के अकॉर्डिंग एक हैप्पी फैमिली वही है जिसमें पति पत्नी जॉब करते हों, उनके दो बच्चे हों और उनका एक अच्छा सा अपना घर हो। मान लीजिए कभी उस फैमिली में से एक इंसान ने ज़्यादा खर्चा कर दिया और उस खर्च के बारे में उसने घर में किसी को बताया भी नहीं। लेकिन कुछ समय बाद उस एक्स्ट्रा खर्चे की वजह से घर की फाइनेंशियल सिक्योरिटी डिस्टर्ब होने लगी। ये बहुत कॉमन सिचुएशन है। ऐसी सिचुएशन में वो इंसान साइलेंस को अपना साथी बना लेगा और साइलेंस के साथ उसको शर्म का भी एहसास होने लगेगा। हर टाइम उसके दिमाग में पैसे की वजह से टेंशन बनी रहेगी। जब भी उसको बैंक की तरफ़ से कॉल आएगा, वो उस कॉल को पिक करने में भी हिचकिचाएगा। जब आप खुद को शर्म की वजह से किसी ऐसी खराब सिचुएशन में डाल लेते हैं तो आप कोई एक्शन भी नहीं ले पाते हैं। बात करें लेखिका की तो 21 साल की उम्र में उनके पिता की डेथ हो गई। पिता की तरफ़ से उनको सिक्योरिटी के तौर पर दस हज़ार पाउंड मिले। पैसे बचाने की जगह उन पैसों से लेखिका ने एक हॉलिडे एंजॉय किया। लेकिन जब वो पैसे खत्म हुए तो उनको अंदर ही अंदर शर्म का एहसास हुआ कि जो पैसे उनको बचाने चाहिए थे, उनको उन्होंने एक हॉलिडे के लिए खर्च कर दिया। तो जब भी आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम आए तो सबसे अच्छी चीज़ है कि आप इसके लिए उत्तरदायी रहें, क्योंकि ऐसा करने के बाद ही आप ऐसी सिचुएशन को अच्छे से डील कर पाएँगे। अपनी गलतियों को मान लेने का मतलब ये नहीं है कि आप हार गए, बल्कि ऐसा करने से आप साइलेंस और शर्म से बाहर निकलकर उस सिचुएशन को ठीक करने के लिए कुछ एक्शन ले सकेंगे। अगर लेखिका ने अपने उस खराब फाइनेंशियल डिसीज़न को एक्सेप्ट कर लिया होता तो शायद उनको इतना शर्मसार महसूस न हुआ होता। जब आप किसी चीज़ के बारे में गिल्टी होते हैं तो आपका मन होता है कि सबसे दूर क्यों ना चले जाएँ, लेकिन अपनी मिस्टेक्स को एक्सेप्ट करने से शर्म कम हो जाती है। अगर आपको लगता है कि सोशल मीडिया की वजह से पैसों की समस्या हो रही है तो फिर एक स्टेप पीछे लेकर अपने फाइनेंस को कंट्रोल करिए। जब आपकी फाइनेंशियल कंडीशन सही नहीं होती तो सोशल मीडिया पे समय इन्वेस्ट करना भी मुश्किल होता है, क्योंकि सोशल मीडिया पर मौजूद लोगों की परफेक्ट लाइफ देखकर आपको और भी ज़्यादा बुरा फील होगा और इससे शायद आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन और ज़्यादा खराब हो जाए। जब लेखिका मैटरनिटी लीव पर थी, तब उन्होंने अपना काफ़ी समय सोशल मीडिया पर इन्वेस्ट किया। वहाँ पर उन्होंने कई तरह के अलग अलग इंटीरियर डिज़ाइन वाले घर देखे और उन्हें देखने के बाद उनका मन भी हुआ कि वो अपने घर को रेनोवेट करें। हालाँकि वो पहले से ही खराब फाइनेंशियल कंडीशन में थी, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने घर को रेनोवेट करने पर पैसा खर्च किया। हालाँकि रेनोवेट होने के बाद उनका घर बिल्कुल वैसे ही लगने लगा जैसी उनकी इच्छा थी, लेकिन इसके लिए उनको बहुत सारे पैसे उधार लेने पड़े।
ऐसा असल में क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि सोशल मीडिया पर वो सब चीज़ें देखने के बाद लेखिका को लगा कि उनकी स्टैंडर्ड काफ़ी कम है और उसको ऊपर ले जाने के लिए उन्होंने ये सब किया। वैसे इस बिहेवियर को अवॉइड करने के बहुत सारे तरीके हैं। सबसे पहली चीज़ कि कुछ रियल करें और दूसरे लोगों की लाइफ की इमेज से दूर रहें। कुछ ऐसा करने की कोशिश करें जिसमें इंटरनेट इन्वॉल्व ना हो। और दूसरी बात, जब अपनी लाइफ को किसी के साथ कंपेयर करें तो अपने आप से सवाल करें कि उसके जैसे लाइफ जीने के लिए क्या आप अपने पास मौजूद चीज़ों को सैक्रिफाइस करने को तैयार हैं? क्या आप अपने दोस्तों और परिवार को छोड़ देंगे? उम्मीद है कि खुद से ये सवाल करने के बाद आपको अपना जवाब मिल जाएगा। याद रखें कि ऑनलाइन मौजूद ज़्यादातर चीज़ें एक इल्यूजन है। इल्यूजन यानी कि भ्रम। सोशल मीडिया पर दिखाई गई परफेक्ट चीज़ें बहुत कम ही परफेक्ट होती हैं। याद रखिए, हम वही देखते हैं जो लोग हमें दिखाना चाहते हैं। फाइनेंस एक फेमिनिस्ट इशू है। आपको एक शौक कर देने वाला स्टेटिस्टिक्स बताते हैं। यूनाइटेड किंगडम में 64 परसेंट लोग जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम से परेशान हैं, वो महिलाएँ हैं। हो सकता है ऐसा इसलिए हो क्योंकि महिलाओं को ज़्यादा सैलरी वाली नौकरी नहीं मिलती, या शायद इसलिए क्योंकि फैमिली के प्रति उनकी कमिटमेंट ज़्यादा होती है। वजह जो भी हो, ये बात तो साफ़ है कि पैसे के मामले में जेंडर डिस्पैरिटी है। बात करें जेंडर पे गैप की, यानी कि महिलाओं और पुरुषों को मिलने वाली सैलरी के गैप की, तो बीते सालों में इसमें कोई खास इंप्रूवमेंट नहीं हुआ है। ऐसा इसलिए क्योंकि इस फ़ील्ड में ट्रांसपेरेंसी की कमी है। बहुत सारी वर्क प्लेस पर एम्प्लॉयज़ अपनी सैलरी के बारे में खुलकर डिस्कस भी नहीं कर सकते। ऐसी सिचुएशन में ये पता कर पाना बहुत मुश्किल है कि महिलाएँ पुरुष से ज़्यादा कमा रही हैं या कम। यूनाइटेड किंगडम में तो और भी ज़्यादा प्रॉब्लम है। उनके यहाँ एक पिंक टैक्स होता है, जिसकी वजह से किसी भी प्रोडक्ट के लिए महिलाओं को पुरुषों से ज़्यादा पे करना पड़ता है। महिलाओं की फाइनेंशियल कंडीशन पर तब और प्रेशर बढ़ता है जब वो माँ बनती हैं। यूनाइटेड किंगडम में मैटरनिटी लीव पर पेमेंट इतनी लो है कि बहुत सी महिलाएँ गरीबी में चली जाती हैं। माँ बनने के बाद कपड़े और खाने पर खर्च तो बढ़ता ही है, साथ ही महिलाओं के करियर पर भी संदेह बढ़ जाता है। जब वो काम पर लौटती हैं तो पार्ट टाइम जॉब या फिर फ्लेक्सिबल टाइम की डिमांड करती हैं तो उनको ना कर दिया जाता है। फिगर्स के अकॉर्डिंग हर साल 54,000 महिलाएँ प्रेगनेंसी की वजह से अपनी जॉब खो देती हैं। कई कंपनीज़ तो ऐसी महिलाओं को जॉब ही नहीं देती जो प्रेगनेंसी के करीब होती हैं। 44 परसेंट महिलाओं का कहना है कि प्रेगनेंसी के बाद उनकी सैलरी कम कर दी गई है। अभी 2021 है और कुछ खास बदलाव नहीं हुआ है। हमसे पहली वाली जनरेशन के लिए अपना घर ले पाना काफ़ी आसान था, लेकिन आने वाले समय में ये एक इम्पॉसिबल काम बनकर रह जाएगा।
अगर आप किराए के घर पर रहते हैं तो आपको पता होगा कि अपना खुद का घर ना होने पर कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। किराए के घर में आप अपने अकॉर्डिंग कुछ नहीं कर सकते। बात करें यूनाइटेड किंगडम की तो वहाँ पर उनकी टोटल पॉपुलेशन का वन फिफ्थ पार्ट किराए के घर में रहता है और दिन प्रतिदिन ये नंबर बढ़ता भी जा रहा है। अगर आप किसी अच्छे घर से नहीं हैं या फिर अगर आपने शुरू से ही अपने खुद के घर के लिए पैसे नहीं सेव किए हैं तो आपका अपना खुद का घर ले पाना लगभग इम्पॉसिबल है। आखिर यूनाइटेड किंगडम में ये प्रॉब्लम आई क्यों? मार्गरेट थैचर जब यूनाइटेड किंगडम की प्राइम मिनिस्टर बनी, तब उनका टारगेट ये था कि सभी को उनका खुद का घर दिलाया जाए और इसी कारण से उस समय यूनाइटेड किंगडम में किराए के घर में रहना और भी महँगा हो गया, जिससे सब यही चाहने लगे कि उनका भी अपना खुद का घर हो। और आज भी कंडीशन कुछ वैसी ही है। आज भी अपनी खुद की प्रॉपर्टी होना एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। लेकिन खुद की प्रॉपर्टी खरीद कर उस पर घर बनाकर उनको किराए पर देने की वजह से किराए के घर में रहना और महँगा हो गया है। इसी वजह से जो लोग किराए पर रहते हैं, वो कभी अपने खुद के घर के लिए पैसे सेव नहीं कर पाते, क्योंकि उनका ज़्यादातर पैसा घर का किराया देने में ही निकल जाता है। इसलिए आने वाली जनरेशन के लिए अपना घर ले पाना काफ़ी मुश्किल हो गया है। तो ये समय है अपने डिसीजंस को रिकंसिडर करने का, क्योंकि आप अपना आधा जीवन तो किराए के घर में ही बिता देते हैं। ग्रिलो ने अपनी book home rented sweet home में कहा कि कोशिश करें कि आप अपने किराए के घर को इस तरह बना लें कि वहीं पर आपको अपना घर जैसा एहसास हो। उस किराए के घर को अपनी सोच के अकॉर्डिंग डेवलप करें। हालाँकि उनका मानना है कि रेंटेड हाउस को लेकर गवर्नमेंट की पॉलिसी में बदलाव आना चाहिए। फाइनेंशियल डिफिकल्टी से निकलने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने लिए कॉन्क्रीट यानी कि पक्के गोल सेट करें। जब आपकी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं होती तो उस सिचुएशन से निकलना आपको काफ़ी मुश्किल का काम नज़र आता है और उस खराब सिचुएशन से निकलने के लिए जिस चीज़ की ज़रूरत सबसे ज़्यादा है, वो है क्लैरिटी। क्लैरिटी को हासिल करने का सबसे आसान तरीका है कि आप अपने लिए गोल्स सेट करें। ऐसे गोल्स जिसके बारे में सोच कर भी आपको हैप्पीनेस मिलती हो। अपने आप से ये सवाल करना बहुत ज़रूरी है कि कौन सी चीज़ आपको खुशी प्रदान करती है। मान लीजिए कि आप अपने किसी दोस्त के यहाँ गए और वहाँ आपने कुछ ऐसा फर्नीचर देखा जो आपको काफ़ी पसंद आ गया और उस फर्नीचर की मदद से घर भी आलीशान लगता है। हालाँकि अभी आपके पास उतने पैसे नहीं हैं कि आप उसको खरीद सकें, लेकिन अपने दोस्त की बराबरी के लिए आप कहीं से उधार लेकर वो फर्नीचर खरीद लेते हैं। कुछ दिन बाद आपको एहसास होगा कि उस फर्नीचर की खरीद से आने वाली खुशी कहीं गायब हो गई और उसकी वजह से जो आपने उधार लिया था वो आपको परेशान किए जा रहा है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि एक समय पर जो चीज़ आपको लग रही थी कि आपको सबसे ज़्यादा खुशी देगी, वो आपके लिए उतनी अच्छी साबित नहीं हुई। इसलिए ज़रूरी है कि आप राइट गोल्स सेट करें।
बात करें लेखिका की तो उनके लिए हर गोल अलग अलग प्रकार की हैप्पीनेस लेके आता था। उनका एक गोल था कि वो अपना खुद का घर खरीद सकें, जहाँ उनके बच्चे खुल के एंजॉय कर सकें और वो अपने दोस्तों को इनवाइट करके उनके साथ क्वालिटी टाइम बिता सकें। जब आप अपने लिए एक बड़ा गोल सेट कर लेते हैं तो उसको अचीव करने के लिए आप छोटे छोटे गोल्स की ओर देखते हैं और उनको पूरा करने के बारे में सोचते हैं। अपना गोल अचीव करने के लिए आप छोटी छोटी चीज़ों में पैसे बचाने की कोशिश करेंगे। अपने फाइनेंस को अच्छे से रिव्यू करें और फिर उसके अकॉर्डिंग बजट बनाएँ। अगर आप अपने फाइनेंशियल टारगेट को अचीव करना चाहते हैं तो आपको ये क्लियर होना चाहिए कि आपके गोल्स क्या हैं और उसको अचीव करने के लिए आप कैसे छोटे छोटे स्टेप्स लेंगे। गोल अचीव करने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने फाइनेंस यानी कि पैसों का सही यूज़ करें और इसके लिए आपको एक सिस्टमैटिक बजट की ज़रूरत होगी। सबसे पहले ये पता करिए कि आप पैसा खर्च किस जगह पर कर सकते हैं। कोशिश करिए कि अपने लास्ट सिक्स मंथ्स की स्पेंडिंग पर नज़र डालिए। ऐसा करने से आपको समझ आएगा कि आपने फालतू का खर्च किस फ़ील्ड में किया है। हालाँकि इससे आपको बुरा तो लगेगा, लेकिन जब तक आपको ये पता नहीं चलेगा कि आप गलती कहाँ कर रहे हैं, तब तक आप इम्प्रूवमेंट कैसे करेंगे। दूसरी चीज़ ध्यान दें कि आपकी इनकम कितनी है और आप खर्च कितना कर रहे हैं। मतलब आपके पास मंथ की शुरुआत में कितने पैसे होते हैं। और उसके बाद पता करिए कि वो कौन कौन से एरियाज हैं जहाँ पर हर मंथ खर्चा होता ही है, जैसे कि घर का रेंट, टैक्सेस, बच्चों की फीस, ये सब चीज़ें। अगर आपका महीने का खर्च आपकी इनकम से ज़्यादा है तो आपको रीथिंक करने की ज़रूरत है। तीसरे स्टेप में अपनी रेगुलर आउटगोइंग को एनालाइज करें। ऐसी चीज़ें जो ज़रूरी तो नहीं है लेकिन एंटरटेनमेंट के लिए वैल्यूएबल हैं, इसको एनालाइज करें और उससे दूरी बनाएँ जिसके बिना आप रह सकते हैं। हाँ, अगर थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा खर्च हो रहा हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्टेप फोर में अपने वेरिएबल एक्सपेंसेस पर नज़र डालें, वो खर्च जो हर महीने में बदलते रहते हैं। हालाँकि ये खर्च ज़रूरी होते हैं लेकिन इन पर पैसे सेव किए जा सकते हैं। लास्ट स्टेप फाइव, देखें कि सब तरह की चीज़ें एनालाइज करने के बाद क्या बचा है। आप अपने बचे हुए पैसों को सेव कर सकते हैं या उस पर खर्च कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। हालाँकि ये सब करने में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है। बजटिंग खराब नहीं है, इकोनॉमिकल लाइफ के बहुत फ़ायदे हैं। फाइनेंशियल प्रेशर के साथ स्ट्रगल करना काफ़ी हार्ड है, लेकिन कभी-कभी ऐसी लाइफ जीना भी ज़रूरी है। हमेशा याद रखिए कि लाइफ इज़ शॉर्ट. आप अपने खर्चों को याद करके भी एंजॉय कर सकते हैं। इकोनॉमिकल होने से शायद आप उन चीज़ों को अप्रिशिएट कर पाएँ जिनको आप पहले ओवरलुक कर देते थे। सबसे पहले तो आपके दिमाग में ये सोच आना ज़रूरी है कि नई चीज़ें खरीदने से हैप्पीनेस नहीं आती। कोशिश करिए कि आप पुरानी चीज़ों में खुशी ढूंढ पाएँ। अगर आपको कपड़े ही खरीदने हैं तो क्यों ना सेकेंड हैंड शॉप पर जाकर खरीदें।
पैसे फालतू जगह पर खर्च करने से अच्छा क्यों ना आप उन पैसों की मदद से एक पिकनिक प्लान करें या फिर म्यूजियम जाएं। ये सब चीज़ें एंटरटेनमेंट भी देंगी और यहाँ पर पैसे भी कम खर्च होंगे। और सबसे ज़रूरी बात, इससे आपको सेटिस्फैक्शन भी मिलेगा। इकोनॉमिकल होकर लाइफ जीना काफ़ी इको फ्रेंडली भी होता है। दो सबसे ज़रूरी चीज़ें जो आप कर सकते हैं पूरे वर्ल्ड को सेव करने के लिए, वो ये हैं कि एयर ट्रैवल ना करें और मीट ना खाएं। इन दोनों ही चीज़ों के बिना रहा जा सकता है और इंसान इस पर ही सबसे ज़्यादा खर्च करता है। सबसे ज़रूरी चीज़, कभी भी पैसों की प्रॉब्लम को छुपाएं नहीं। जब आप अपने इकोनॉमिक जीवन को सबके सामने रखते हैं तो लोग आपसे इंस्पायर होते हैं। आखिरी और सबसे ज़रूरी चीज़, खुद को मटीरियलिज्म से दूर रखें। ज़रूरी नहीं कि आप किसी को महंगा गिफ्ट देकर ही ये साबित करें कि आप उसकी केयर करते हैं। आप महंगे गिफ्ट से ज़्यादा एक्सपेंसिव चीज़ भी दे सकते हैं और वो है आपका कीमती टाइम। कुल मिलाकर ये ज़रूरी है कि आप खुद को अपनी फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह मानें, लेकिन ये याद रखें कि सारी गलती सिर्फ आपकी ही नहीं है। बहुत सारी चीज़ों की वजह से ये होता है। जब आप अपनी फाइनेंशियल सिचुएशन को कंट्रोल करने के काबिल हो जाएं तो वही सही समय है जब एक अच्छा गोल आपकी हेल्प कर सकता है। Don't forget to live your life. क्या करें? अपने फाइनेंस को अच्छे से manage करने के लिए एक स्क्वायर पेपर लें और जब भी आप सेविंग्स करें तो उस पेपर पर एक बॉक्स को कलर कर दें। जब आपको अपनी प्रोग्रेस नज़र के सामने दिखती रहेगी तो आपको एहसास रहेगा कि आप अपने गोल्स के कितने करीब हैं। Keep reading, keep learning, keep growing.